Hi friend, welcome to my channel RD classes. मैं आप लोगों को इस वीडियो में भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत को याद करने के ट्रिक लेकर आया हूँ कि <clears throat> भारतीय संविधान से जो प्रमुख विदेशी स्रोत यानी भारतीय संविधान में जो विदेशों के द्वारा जोड़े गए हैं उसके बारे में लेकर आया हूँ। सबसे पहला है आपका अमेरिका, यानी कि अमेरिका से क्या-क्या जुड़ा है भारतीय संविधान में। तो देखिए अमेरिका संविधान से क्या जुड़ा है, इसका ट्रिक है और न्याय की पुनः उपमा ले, और न्याय की पुनः उपमा ले। अ का मतलब हो गया अधिकार, अ का मतलब अधिकार, लेकिन इसको पूरा लिखेंगे मूल अधिकार, यानी मूल अधिकार जो है आपका, मूल अधिकार ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है। फिर न्याय, न्याय का मतलब न्यायालय, न्यायालय यानी कि जो आपका सुप्रीम कोर्ट है, उच्चतर न्यायालय है, उसकी व्यवस्था भी अमेरिकी न्यायालय यानी अमेरिका के संविधान के माध्यम से ही ली गई है। यहाँ पे देखिए की जो है, की का नहीं लेंगे। फिर आपका पुनः, पुनः का मतलब होगा कि न्यायिक पुनर्विलोकन, पुनर्विलोकन यानी जो क्षमता अमेरिका के न्यायालय को मिली है न्यायिक पुनर्विलोकन करने की, वही क्षमता भारतीय न्यायालय को भी दी गई है। फिर है आपका उप, यहाँ से ये अलग है, उप अलग है, माँ अलग है। उप का मतलब उपराष्ट्रपति के पद की व्यवस्था, उपराष्ट्रपति के पद की जो व्यवस्था है वो भी अमेरिका के संविधान से ही ली गई है। फिर माँ यानी महाभियोग, महाभियोग जो मंत्रियों या राष्ट्रपति के लिए लगाया जाता है, महाभियोग, ये भी अमेरिका के माध्यम से लिया गया है। और लोकतंत्र यानी कि लोकतंत्र, ठीक है। तो ये जो है आपके अमेरिकी संविधान से जोड़े गए हैं, मूल अधिकार, न्यायालय, पुनर्विलोकन यानी कि न्यायिक पुनर्विलोकन, उपराष्ट्रपति का पद, महाभियोग या लोकतंत्र, ठीक है। ये जो है आपके अमेरिकी संविधान के द्वारा ही लिए गए हैं। फिर इसके बाद आ जाइए इंग्लैंड। इंग्लैंड से क्या-क्या लिया गया है, इसका ट्रिक है ईक विका, ईक विकास रा मंत्र, जो इंग्लैंड के संविधान से लिया गया है, उसका ट्रिक है आपका इक विकासरा मंत्र, ठीक है। तो देखिए इक का मतलब हो गया यहाँ पे, इक का अर्थ हो गया इकहरी नागरिकता। देखिए भारत में जो है इकहरी नागरिकता प्राप्त होती है, यानी कि जो आपका वोटर कार्ड होता है सिर्फ एक ही मिलता है, आप सिर्फ भारत के ही निवासी कह-, कहलाते हैं। लेकिन अमेरिका में ऐसा नहीं है, वहाँ पे दोहरी नागरिकता दी जाती है, एक जिस राज्य के हैं और दूसरा अमेरिका के निवासी माने जाते हैं, और, और यानी कि वहाँ पे दो दो वोटर कार्ड इशू होते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद है आपका विका। विका का मतलब हो गया विधि का शासन, विधि का शासन यानी कि कानून को ही यहाँ पे सर्वोपरि माना गया है, कानून सबके लिए बराबर है। स का मतलब हो गया संसदीय व्यवस्था, संसदीय प्रणाली जो है आपके संसदीय प्रणाली जो है वो इंग्लैंड में ही चलती है। अमेरिका में राष्ट्रपति प्रणाली चलती है, यानी कि वहाँ पे वहाँ का जो मेन मुखिया होता है वो राष्ट्रपति होता है, यानी जो पूरे जैसे हमारे वहाँ प्रधानमंत्री होते हैं वैसे वहाँ पे राष्ट्रपति होते हैं। इंग्लैंड में भी इसी तरह से प्रधानमंत्री को ही मुख्य माना गया है। फिर राष्ट्रपति, यानी कि राष्ट्रपति की व्यवस्था भी आपके इंग्लैंड के संविधान से की गई है कि राष्ट्रपति का जो पद है, यानी जो राष्ट्रपति एक नाम मात्र के लिए है, यही कार्य इंग्लैंड में भी होता है। राष्ट्रपति की जगह पे वहाँ पे राजा है जो एक नाम मात्र का, यानी कि एक सिर्फ उसका काम, वो उसका शासन नहीं है, एक नाम मात्र का वो प्रधान है, सारा काम वहाँ के प्रधानमंत्री करेंगे। तो वही अपने वहाँ भी चलता है, सभी काम प्रधानमंत्री करते हैं, राष्ट्रपति जो होते हैं वो सिर्फ नाम मात्र के ही होते हैं। मंत्र का मतलब हो गया कि मंत्री परिषद, जो मंत्री परिषद है वो भी आपका इंग्लैंड के संविधान से ही जोड़ा गया है, ठीक है ना। यानी कि एक, एक विकास रा मंत्र, इकहरी नागरिकता, विधि का शासन, संसदीय शासन, राष्ट्रपति और मंत्री परिषद, ये जो है आपके इंग्लैंड के संविधान से जोड़े गए हैं। फिर इसके अलावा भी अन्य देशों के से के संविधान से भी लिए गए हैं। तो अन्य देशों से क्या-क्या लिए गए हैं, देखिए उसका ट्रिक है, अन्य देश जो हैं, अन्य देशों का ट्रिक है आपका, नी नी आ, आज सद को सद को गफा करूँ। ठीक है, ये जो है आपका ट्रिक है, नी आ आज सद, यहाँ पे जो है गफा करूँ, ठीक है ना, नी आ आज सद को गफा करूँ। अब देखिए यहाँ पे क्या किया गया है, नी का मतलब हो गया, नी का अर्थ हो गया आपका नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक तत्व, ठीक है। आ ये जो है आपका आयरलैंड से लिया गया है, आयरलैंड, ठीक है। नीति निर्देशक तत्व जो है वो यानी कि राज्यों को कुछ क्षमताएं, मतलब राज्यों को कुछ छूट दी गई है नागरिकों के, के लिए, तो उस वो नीति निर्देशक, नीति निर्देशक तत्वों में दिया गया है। तो ये जो नीति निर्देशक तत्व है वो आयरलैंड से लिए गए हैं। फिर आ का मतलब हो गया, यानी यहाँ से आ का मतलब हो गया आपात काल, यानी कि आपातकाल की जो व्यवस्था की गई है वो कहाँ से की गई है, जो यानी कि जर्मनी से। आपातकाल की व्यवस्था जो है आपके जर्मनी से की गई है, ठीक है। स का मतलब सद, सद में आ गया स, स का मतलब होगा कि संविधान संशोधन, संविधान में संशोधन। तो जो संविधान में संशोधन होता है उसकी जो व्यवस्था है यानी उसकी जो प्रक्रिया है वो आपके दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। फिर देखिए करूँ यानी कि आपका क कर्तव्य, यानी कि मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य जो है वो लिया गया है रूस से, मूल कर्तव्य रूस से लिया गया है, ठीक है। तो ये जो है आपके भारत के संविधान में विदेशी राष्ट्रों से लिए गए स्रोत हैं, ठीक है दोस्तों। तो हमारा अगला ट्रिक जो है वो राष्ट्रपति के अनुच्छेद, यानी कि जो राष्ट्रपति के अनुच्छेद हैं, राष्ट्रपति पद के जो अनुच्छेद हैं उसके बारे में है। तो उसका नाम जो है आपका पकानी कोका दुयो दशम, दुयो दशम, ठीक है, ये जो है आपका ट्रिक है। अब यहाँ पे देखिए, जो राष्ट्रपति का पद है वो अनुच्छेद बावन से स्टार्ट होता है, ठीक है। याद रखिएगा कि प का मतलब हो गया पद राष्ट्रपति, यानी कि जो राष्ट्रपति पद है उसके बारे में अनुच्छेद बावन में उल्लेख है। फिर का से कार्यपालिका प्रधान, कार्यपालिका प्रधान यानी कि जो राष्ट्रपति है वो आपका कार्यपालिका प्रधान है, ये जो है आपके अनुच्छेद तिरपन में है। निर्वाचन यानी कि राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित अनुच्छेद चौवन में। फिर है आपका कोटा, यानी जो राष्ट्रपति का कोटा है यानी कि रीति, ठीक है, ये जो है आपका अनुच्छेद पचपन में। कार्यकाल, राष्ट्रपति का कार्यकाल कब तक है इसके बारे में वर्णन किया गया है अनुच्छेद छप्पन में। दोबारा नियुक्ति यानी किसी राष्ट्रपति की जो है दोबारा जो नियुक्ति कब की जा सकती है इसका वर्णन आपके अनुच्छेद संतावन में दिया गया है। यानी राष्ट्रपति बनने के लिए योग्यता, यो से योग्यता, जो राष्ट्रपति बनने की योग्यता है वो अनुच्छेद अंठावन में वर्णित है। दशाएं, ये आपका अनुच्छेद उनसठ में। राष्ट्रपति का शपथ यानी शपथ कैसे होगा, कौन दिलाएगा शपथ, इसके बारे में आपको अनुच्छेद साठ में बताया गया है। और म से है आपका महाभियोग, महाभियोग यानी अगर बाई the way राष्ट्रपति अयोग्य सिद्ध होता है या कोई कमी होती है तो उसको महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है। ये आपके अनुच्छेद इकसठ में, सॉरी अनुच्छेद इक्यावन में वर्णित है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है आपका राष्ट्रपति का अनुच्छेद था पकानी कोका द्विदशम, प से पद राष्ट्रपति का बावन में है, क से कार्यकाली कार्यपालिका प्रधान तिरपन अनुच्छेद अनुच्छेद में, नीचे निर्वाचन जो है अनुच्छेद चौवन में, कोटा जो है पचपन में, कार्यकाल छप्पन में, दोबारा नियुक्ति अनुच्छेद संतावन में, योग्यता अनुच्छेद अंठावन में, दशाएं अनुच्छेद उनसठ में, शपथ अनुच्छेद साठ में और महाभियोग जो है आपका अनुच्छेद इकसठ में है। ठीक है, महाभियोग जो है अनुच्छेद इकसठ में है। फिर इसके बाद है आपका नए राज्यों के गठन की तारीख, यानी कि जो कुछ प्रमुख नए राज्य हैं उनके गठन की तारीख के लिए एक छतरी नौ उस्तरे पंद्रह झाड़ू नवंबर 2000 में खरीदे। इसका ट्रिक का नाम है एक छतरी नौ उस्तरे पंद्रह झाड़ू नवंबर 2000 में खरीदे। अब देखिए एक छतरी का मतलब हो गया एक छतरी, ठीक है, तो एक छतरी का मतलब हो गया आपका छत्तीसगढ़, इसका मतलब हो गया छत्तीसगढ़, ठीक है। इसका जो गठन हुआ था एक नवंबर 2000 में, ठीक है। नौ उस्तरे, नौ उस्तरे, उस्तरे का मतलब हो गया उत्तराखंड, उत्तराखंड, और इस राज्य का गठन 9 नवंबर 2000 में। फिर आपका पंद्रह झाड़ू, पंद्रह झाड़ू, झाड़ू का हो गया झारखंड, झाड़ू का मतलब हो गया झारखंड, और इस राज्य का गठन हुआ था पंद्रह नवंबर 2000, यानी कि ये तीनों जो राज्य हैं आपके एक ही सन में बता बनाए गए थे सन 2000 में। छत्तीसगढ़ एक नवंबर 2000, उत्तराखंड 9 नवंबर 2000, झारखंड 15 नवंबर 2000। यानी ऐसे भी याद कर सकते हैं कि एक ही सन में तीन राज नए राज्यों का गठन हुआ था, तो वो है आपका सन 2000। और सन 2000 में तीन नए राज्य कौन-कौन से बने थे? छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। ठीक है दोस्तों, तो फिर अगर हमारा अगला ट्रिक है जो संविधान में हमको अधिकार दिए गए हैं, जैसे पहला समानता का अधिकार, ये जो अनुच्छेद 14 से 18 तक है। अब किसकी किसकी समानता इसमें देखिए, ट्रिक है आपका विधि जाति सब एक समान, छुआछूत उपाधि अंत। ठीक है, तो विधि का मतलब हो गया विधि, विधि जो विधि के समक्ष, विधि के समक्ष एक समान कानून का अवसर, ये जो है आपका अनुच्छेद 14 में है। ठीक है, यानी विधि के समक्ष एक समान कानून, यानी कि विधि के समक्ष जो कानून, यानी विधि का जो कानून होगा वो सबके लिए समान होगा। ये जो है आपका अनुच्छेद 14 में इसका वर्णन किया गया है। फिर जाति, तो जाति का मतलब होगा कि जाति, धर्म, नस्ल, भेदभाव निषेध, भेदभाव निषेध, यानी कि कहीं भी किसी को जाति, धर्म या नस्ल के आधार पे किसी भी चीज़ से वंचित नहीं किया जा सकता है। ठीक है, ये जो है आपका अनुच्छेद पंद्रह में इसका वर्णन किया गया है। फिर सब एक समान, सब एक समान, देखिए अगला है आपका सब एक समान। सब एक समान का मतलब हो गया कि सभी नागरिकों को, सभी नागरिकों को समान अवसर, को समान अवसर, ठीक है, यानी कि सभी नागरिकों को जो है समान अवसर दिया जाएगा। ये जो है अनुच्छेद सोलह में, लेकिन इसमें आपका सभी नागरिकों को समान अवसर का मतलब हो गया कि सरकारी नौकरियों या किसी भी चीज़ में राज्य सरकार जो आरक्षण देती है वो आरक्षण वो दे सकती है। ठीक है, फिर इसके बाद है आपका छुआछूत, छुआछूत, ठीक है, यानी छुआछूत का अंत, छुआछूत का अंत, छुआछूत का अंत, ये जो है आपका अनुच्छेद, ये जो है अनुच्छेद सत्रह में इसका उल्लेख है। ठीक है, तो ये रहा आपका समानता का अधिकार, यानी कि किसकी किस, यानी समानता के अधिकार में जो जो आते हैं। फिर है अगला आपका स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, तो स्वतंत्रता का अधिकार जो है आपका अनुच्छेद उन्नीस से बाईस, यानी कि जो स्वतंत्रता का अधिकार है उसका वर्णन अनुच्छेद उन्नीस से बाईस में है, उन्नीस से लेके बाईस तक है स्वतंत्रता, स्वतंत्रता का अधिकार। अब यहाँ पे आपको देखिए इसका ट्रिक क्या है, जो स्वतंत्रता के अधिकार में जो आपका ट्रिक आता है वो है आपका बोलने, बोलने से अपराध और प्राण की प्राथमिक गिरफ्तारी, ठीक है, ये जो है आपका ट्रिक है, बोलने से प्राण और बोलने से अपराध और प्राण की प्राथमिक गिरफ्तारी। अब देखिए, बोलने यानी कि सबसे पहला स्वतंत्रता का जो अधिकार है वो दिया गया आपका बोलने, यानी बोलने का मतलब होगा कि बोलने की स्वतंत्रता, बोलने की स्वतंत्रता, ये जो है आपका अनुच्छेद 19 में इसका वर्णन किया गया है। फिर अपराध, अपराधी के लिए दोष सिद्धि के संबंध में, ठीक है, यानी जो अपराधी, अपराधी के लिए जो उसका दोष सिद्धि के संबंध में, ये जो है आपका अनुच्छेद 20 में है, अनुच्छेद 20 में इसका वर्णन किया गया है। प्राथमिक, सॉरी, प्राथमिक अपराध हो गया, अपराध के बाद है आपका प्राण, प्राण है ना, अपराध यानी कि अपराध और प्राण, तो प्राण का मतलब हो गया प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण, स्वतंत्रता का संरक्षण, ये जो है आपका अनुच्छेद 21 में, अनुच्छेद 21 में इसका वर्णन है। प्राथमिक, इसके बाद है आपका प्राथमिक गिरफ्तारी ना, तो प्राथमिक, प्राथमिक का अर्थ हो गया आपका प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा का अधिकार, ये जो इस, ये आपका अनुच्छेद 21 क में जोड़ा गया है, अनुच्छेद 21 क इसको बाद में जोड़ा गया है अनुच्छेद 21 में, यानी कि प्राथमिक शिक्षा का अधिकार जो है सबके लिए है, ये अनुच्छेद 21 क में इसका वर्णन किया गया है। गिरफ्तारी, अगला है आपका गिरफ्तारी। तो कुछ दशाओं में गिरफ्तारी का, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी व निरोध में संरक्षण, ये जो है आपका अनुच्छेद 22 में, यानी कि किन किन दशाओं में किसी को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है ये, और कब तक गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है, अनुच्छेद 22 में इस स्वतंत्रता का जो वर्णन है अनुच्छेद 22 में किया गया है। ठीक है, फिर अगली आपकी अगला अधिकार है शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है। तो इसका जो वर्णन है आपका अनुच्छेद तेईस चौबीस में है, यानी कि शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है उसका वर्णन आपको मिलेगा अनुच्छेद तेईस चौबीस में। देखिए इसका ट्रिक है बलात् श्रम और बच्चों का कारखाना, बच्चों का कारखाना। बलात् श्रम का मतलब हो गया, सॉरी एक मिनट, देखिए बलात् श्रम, ठीक है ना। बलात् श्रम का मतलब हो गया कि मानव दुर्व्यापार और बालात् श्रम का प्रतिरोध। इसका जो वर्णन है आपका अनुच्छेद तेईस में है, ठीक है। कारखाना, बच्चों का कारखाना है ना, बच्चों का कारखाना, बच्चों का कारखाना, ठीक है। तो इसमें जो वर्णन है वो है चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों का नियोजन, उम्र के बच्चों का नियोजन, ये जो है आपका अनुच्छेद चौबीस में, अनुच्छेद चौबीस में इसका वर्णन किया गया है। ठीक है दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए, साथ ही में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, जिससे हमारी नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। बहुत जल्दी आप लोगों को N C E R T class nine, tenth, eleventh और ट्वेल्थ की मैथ और साइंस की वीडियो आप लोगों को उपलब्ध कराई जाएगी। इसलिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन का बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे हमारी नई वीडियो आप तक पहुंच सके।